जय हिंद साथियों। साथी, अगर आप उत्तराखंड से रिलेटेड हैं, यानी उत्तराखंड राज्य के हैं, तो आपके लिए एक बेहतरीन मौका आया है सरकारी नौकरी करने का। और इसकी क्वालिफिकेशन जो है साथी, ये आप देख सकते हैं कि आठवीं और दसवीं पास जो लोग हैं, जो छात्र हैं, उनके लिए बेहतरीन मौका निकाला है उत्तराखंड सरकार ने। ये साथ ही कुछ ड्राइवर्स के पद हैं, सरकारी पद हैं, तो सरकारी हैं इसलिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट। आप देख सकते हैं कि ये भर्ती अभियान ड्राइवरों के एक सौ चौंसठ पदों के लिए है। तो चलिए साथ ही बात करते हैं पूरी जानकारी। ये आपके दैनिक जागरण जो एक ऑथेंटिक न्यूज़ पेपर माना जाता है साथ ही उसकी है। तो अगर आप पहली बार अपने परिवार exam India war पर हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए। आपका छोटा सा परिवार है, अपना प्यार दीजिए। और यहाँ पर विभिन्न प्रकार के जो सरकारी एग्ज़ाम्स हैं उनकी तैयारियाँ कराई जाती हैं। तो चलिए न्यूज़ देखते हैं साथी। तो यहाँ पर न्यूज़ है कि अगर आप उत्तराखंड में रहते हैं और आप सरकारी नौकरी की तलाश में हैं तो साथ ही आपके लिए बेहतरीन मौका है। Uttarakhand subordinate service selection commission ने driver, इंफोर्समेंट driver और डिस्पैच राइडर पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए हैं। साथ ही इसके लिए कुल एक सौ चौंसठ पदों पर नियुक्ति, मतलब टोटल जो पद हैं एक सौ चौंसठ पद हैं और कुल भर्ती में एक सौ इकसठ ड्राइवरों के लिए हैं, जबकि दो पद इंफोर्समेंट driver के लिए हैं और एक पद डिस्पैच राइटर पोस्ट के लिए साथी। तो एक सौ इकसठ driver, दो पद इन्फोर्समेंट driver और एक पद जो है आपका डिस्पैच राइडर पोस्ट के लिए है। ऐसे में जो भी उम्मीदवार इन पदों के लिए आवेदन अप्लाई करना चाहते हैं, वो जो उत्तराखंड सरकार की ये वेबसाइट दी हुई है, आधिकारिक वेबसाइट है W W dot S S S C U K government dot in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। हालांकि इन पदों पर आवेदन की प्रक्रिया अभी शुरू नहीं हुई है। साथ ही इन पर जो आवेदन की प्रक्रिया है, मानी जब यानी जब से आप इन पर अप्लाई कर सकते हैं, सत्ताईस अगस्त दो हज़ार इक्कीस से लेकर दस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस तक चलेगी। ऐसे में जो भी उम्मीदवार इन पदों के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं वे इस दौरान कर दें, यानी कब से कब तक साथी, सत्ताईस अगस्त से लेकर आप दस अक्टूबर के बीच अप्लाई कर सकते हैं साथी। तो देखते हैं साथी इसके लिए क्या-क्या आपको, मतलब क्या क्वालिफिकेशन है, तो आठवीं और दसवीं पास होना चाहिए साथी। आगे बढ़ते हैं साथी। अब यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन जारी हुआ है आपका चौबीस अगस्त को। ये जो नोटिफिकेशन आया सरकार का चौबीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को इन्होंने जारी किया है। साथ ही यहाँ पर दिया हुआ कि ऑनलाइन आवेदन शुरू होने की तारीख तो सत्ताईस अगस्त से। नोटिफिकेशन तो चौबीस को आया है, पर ऑनलाइन कब से होगा आपका, सत्ताईस अगस्त से होना है।
और अंतिम तिथि की बात करें 10 अक्टूबर 2021 से। ऑनलाइन आवेदन फीस जमा करने की लास्ट डेट, तो फीस आपका 12 अक्टूबर तक जमा होगी, जो फीस होती है वो। और साथ ही ये जो परीक्षा होनी है वो दिसंबर 2021 में, तो काफ़ी टाइम है आपके पास। अगर आप अपनी बेहतरीन तैयारी करते हैं तो साथ ही आप एग्ज़ाम क्वालिफाई कर जाएंगे और आप बेरोज़गार से एक रोज़गार युवा बनने की ओर अग्रसर हो जाएंगे। साथ ही सरकारी नौकरी है साथ ही, इसलिए बेहतरीन है, क्योंकि जो सरकारी जॉब होती है उसकी बात ही अलग है यार। एजुकेशन क्वालिफिकेशन और आयु सीमा, driver के पद पर आवेदन करने वाले उम्मीदवार को 8वीं कक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए, मतलब 8वीं पास करना बिल्कुल ज़रूरी है। इसके अलावा आपके पास ड्राइविंग में 5 साल का अनुभव, यानी आपके पास ड्राइविंग में 5 साल का अनुभव होना चाहिए। वही डिस्पैच राइडर पदों पर आवेदन करने वाले उम्मीद को 10वीं कक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए और ड्राइविंग लाइसेंस होना अनिवार्य है। साथ ही उम्मीदवार को हिंदी की नॉलेज होना चाहिए, ये होनी चाहिए उम्र। साथ ही उम्र इसमें 21 से 42 तक, यानी जो 21 साल से 42 वर्ष के बीच के युवा हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और आरक्षित वर्ग यानी जो एस सी एस टी होते हैं उनके लिए सरकार की नीति के अनुसार छूट भी मिलेगी साथ ही। और यहाँ पर वहीं इस भर्ती से जुड़ी ज़्यादा जानकारी के लिए जो सरकार की वेबसाइट है जो मैंने आपको बताई थी फ्रेंड्स, उस पर जाकर आप देख सकते हैं। तो साथ ही ये बहुत अच्छी आपके लिए, जो हमारे भाई लोग हैं जिनको ड्राइविंग पसंद है उनके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट बढ़िया अच्छा सा पल आया है। तो इस अपॉर्चुनिटीज़ को, अवसर को जाने ना दें, क्योंकि यार बेरोज़गारी कोरोना ने सबको परेशान करके रख दिया है, तो इस पर अप्लाई ज़रूर कर दें। तो फ्रेंड्स अपनी ये छोटी सी वीडियो थी जिसमें मैंने आपको एक बेहतरीन जानकारी देने की कोशिश की है। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करिए। अपने परिवार exam India war पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर करिए, लाइक करिए। और यहाँ पर जो गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी भी कराई जाती है तो प्लीज़ अगर आपके लिए बेहतर लगे तो उसकी भी तैयारी कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।